हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार शिक्षा 24/7 में। देखिएगा दोस्तों, आज हम ipl 2023 महत्वपूर्ण प्रश्न, तो दो देखिएगा आज हम सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं ipl 2023। दोस्तों ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, किसी न किसी परीक्षा में आपको यहाँ से प्रश्न देखने को जरूर मिलेंगे दोस्तों। तो दोस्तों देखिएगा, आज हम ये पूरे ipl में जितने भी प्रश्न बनते हैं सारे प्रश्न कवर किए गए हैं। और दोस्तों आज हमने इस क्लास को बहुत ही अच्छी तरीके से करना है, ठीक है। देखिएगा हमको इसको तरीका क्या है, सबसे पहले हमने देखिएगा इसको प्रश्न बनाए हैं सारे, जितने भी प्रश्न बनते हैं, जितनी महत्वपूर्ण बातें बनती हैं ipl से, वो सब हम आपको पहले समझाएंगे, फिर उसके बाद में दोस्तों इसके प्रश्न कराएंगे आपको। देखिएगा ये सारे हमने पहले महत्वपूर्ण बातों को नोट किया है। इससे क्या होगा, आपके माइंड में सारी चीज़ें सेट हो जाएंगी, आप समझ जाओगे, फिर क्या है आप आंसर बड़े आसानी से दे पाओगे। और दोस्तों हमने इसमें आंसर भी लगाए हैं, यानी कि आंसर की भी इस पीडीएफ में लगाई है और ये पूरी पीडीएफ आपको मिलेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया जाएगा, देखिएगा इसके आंसर भी दिए गए हैं, सारे पेपर हैं, देखिएगा सारे एक प्रश्न हैं, सारे प्रश्न हैं, ये स्लाइड हैं, इसमें जितने हमने प्रश्न कवर किए हैं, ठीक है। चलिएगा स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से, पहली स्लाइड से। देखिएगा ध्यान से देखिएगा, फिर आपको प्रश्न का आंसर देने में बड़ी आसानी होगी और आप समझ भी जाओगे, सारा याद करने का सारा हम काम करा देंगे यहीं। देखिएगा ipl का कौन सा क्रम था, जो 2023 में ipl हुआ था उसका क्रम कौन सा था, देखिएगा ये था 16वें नंबर का। जो ipl की जो विजेता टीम थी वो कौन सी थी, चेन्नई सुपर किंग्स, ठीक है। और उपविजेता टीम थी गुजरात टाइटंस। फाइनल मैच कहाँ हुआ था, नरेंद्र मोदी स्टेडियम, कहाँ पर है, गुजरात में। और कुल टीम कितनी थी इसमें ipl में 2023 में, 74 टीम। देखिएगा डकवर्थ लुईस नियम, और यह थोड़ा मिस्टेक है इसको कर लेना, रिवर्स बेड में फैसला, यानी कि जब बारिश हुई थी स्टेडियम में तो उस टाइम पे ये नियम लागू किए गए थे, ठीक है। देखिएगा पहला मैच किस किस टीम के बीच हुआ था, गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स, कहाँ पर हुआ था, अहमदाबाद में। और अंतिम मैच भी दोस्तों किस किस टीम के बीच हुआ था? गुजरात और चेन्नई सुपर किंग। पहला मैच चेन गुजरात और चेन्नई सुपर किंग्स के, गुजरात और चेन्नई को सुपर किंग्स से अंतिम मैच। कुल टीम ने भाग लिया था, दस टीम खेली थी। देखिएगा सर्वाधिक बार खिताब किसने जीता था? चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस, दोनों ने दोस्तों सर्वाधिक पाँच पाँच बार जीता है, दोनों ने बराबर जीता है। अब देखिएगा चेन्नई सुपर किंग्स ने कब कब जीता? 2010 में, 2011 में, 2018 में, 2021 में, 2023 में। अब देखिएगा मुंबई इंडियंस से पांच बार कब कब जीता, ये आपके लिए हम दे देते हैं, ये आपको सर्च करना है, ठीक है, फिर आपको ये नोट करना है। चलिएगा देखिएगा 2022 में दो नई टीम शामिल हुई थी, बताइएगा कौन कौन सी टीम शामिल हुई थी? एक हुई थी गुजरात टाइटंस, लखनऊ, ठीक है, दो टीम शामिल हुई थी 2022 में IPL में, गुजरात टाइटंस और लखनऊ। अच्छा 2022 में विजेता टीम कौन सी रही थी? गुजरात टाइटंस। विजेता टीम थी 2022 में गुजरात टाइटंस और उपविजेता टीम थी राजस्थान रॉयल्स, राजस्थान रॉयल्स, ठीक है। आगे देखिएगा अब IPL में दोस्तों देखिएगा टीम दी गई है, कप्तान दिए गए हैं, ये टीम है, कप्तान से कोच हैं, इनसे भी प्रश्न महत्वपूर्ण बनते हैं और पूछ भी लिए जाते हैं। तो हम बताते हैं चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान हैं धोनी और इनके कोच हैं फ्लेमिंग, ठीक है। देखो कोच तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और गुजरात टाइटंस के हैं हार्दिक पांड्या और आशीष ने आशीष नेहरा हैं कोच। ये कप्तान हो गए हार्दिक पांड्या गुजरात टाइटंस के। और मुंबई इंडियंस के रोहित शर्मा क्या हैं कप्तान और इसके कोच हैं बाउचर, ठीक है। जल्दी से देखिएगा, चेन्नई सुपर किंग्स के धोनी कप्तान हो गए, गुजरात टाइटंस के हार्दिक पांड्या, मुंबई इंडियंस के रोहित शर्मा। विजेता राशि जो IPL 2023 में कौन सी टीम जीती थी? चेन्नई सुपर किंग्स, उसको कितनी विजेता राशि थी, कितने रुपए मिले थे? 20 करोड़ रुपए। और उपविजेता टीम थी गुजरात टाइटंस, उसको कितने रुपए मिले थे? बारह पॉइंट फाइव करोड़, यानी कि साढ़े बारह करोड़ रुपए। अब देखिएगा फेयर प्ले अवार्ड किस टीम को दिया गया था? ये दिया गया था दिल्ली कैपिटल्स को। अच्छा दोस्तों देखिएगा इसमें ऑरेंज कैप और पर्पल कैप दिए जाते हैं IPL में। अब बताइएगा पर्पल कैप किसको दिया जाता है, ऑरेंज कैप किसको दिया जाता है, क्यों दिए जाते हैं, बताइएगा इसका मकसद क्या है। तो दोस्तों मैं बता दूं, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिएगा जो ऑरेंज कैप दिया जाता है वो जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है उस खिलाड़ी को दिया जाता है ऑरेंज कैप, और जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है, जो खिलाड़ी सबसे ज़्यादा विकेट लेता है उसको दिया जाता है पर्पल कैप, ठीक है, समझ आया होगा। ऑरेंज कैप कब दिया जाता है? जो सर्वाधिक रन बनाता है, और पर्पल कैप जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है। तो ऑरेंज कैप किसको दिया गया था 2023 जो IPL हुआ है उसमें शुभमन गिल ने सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, ठीक है। और पर्पल कैप किसको दिया गया था? मोहम्मद शमी, गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी हैं ये, और इनने 28 विकेट लिए थे और शुभमन गिल ने बनाए थे 890 रन। आगे देखिएगा सबसे मूल्यवान खिलाड़ी, जो सबसे मूल्यवान खिलाड़ी है वो कौन सा है? शुभमन गिल। कौन सा खिलाड़ी है? शुभमन गिल।
अब गेम चेंजर ऑफ टूर्नामेंट किसको दिया गया था? ये भी शुभमन गिल को दिया गया। सबसे लंबा छक्का किस खिलाड़ी ने लगाया? बताइएगा, पूछ लेता है प्रश्न, किसने दिया? फाफ डु प्लेसिस सबसे लंबा छक्का लगाया था फाफ डु प्लेसिस। और कितने, कितनी दूरी का था, कितना लंबा लगाया था? 115 मीटर। कैच ऑफ टूर्नामेंट किसको दिया गया है? राशिद खान को। इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड किसको दिया गया है? यशस्वी जायसवाल को, यशस्वी जायसवाल, ठीक है। ये किस टीम के खिलाड़ी हैं? राजस्थान रॉयल्स के। आगे देखिएगा, final match player of the match किसको दिया गया है? कॉनवे, कहाँ कर हैं? चेन्नई, चेन्नई सुपर किंग्स के, चेन्नई के, ठीक है। कॉनवे कहाँ के हैं? चेन्नई। सर्वाधिक शतक किसने लगाए हैं? शुभमन गिल। कितने शतक लगाए? तीन शतक। IPL 2023 का टाटा क्या था? आई टाइटल्स, जो 2023 का टाइटल है टाटा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। IPL के पूरे इतिहास में सर्वाधिक रन किसने बताए हैं, बनाए हैं? जो IPL का इतिहास है उसमें सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए हैं? विराट कोहली ने। और IPL के पूरे इतिहास में सर्वाधिक विकेट किसने लिए हैं? चु-, युजवेंद्र चहल, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला आगे देखिएगा, जो IPL का इतिहास, ठीक है, हम जानते हैं IPL के इतिहास में थोड़ा सा देखिएगा। पहला सीजन, जो IPL का पहला सीजन खेला गया था वो 2008 में खेला गया था। विजेता टीम कौन सी रही है बताइएगा? राजस्थान रॉयल्स। कौन सी टीम रही थी? राजस्थान रॉयल्स। कप्तान है इसके शेन वॉर्न। और उपविजेता टीम रही थी 2008 में चेन्नई सुपर किंग्स। अच्छा, IPL का आयोजन कौन कराती है, कौन सी संस्था कराती है? बीसीसीआई। बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? 1928 में, ध्यान रखिएगा, स्थापना हुई 1928 में। और IPL का आयोजन कराती है बीसीसीआई ये संस्था। आगे IPL का आगे देखिएगा इतिहास क्या था। बीसीसीआई का मुख्यालय है मुंबई में। बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? रोजर बन्नी। बीसीसीआई की फुल फॉर्म पूछ लेता है, border of control for cricket in India, border of control for cricket in India. आगे देखिएगा, अब आगे सारे प्रश्न, अब आप आराम से प्रश्न के आंसर दे सकते हैं, ठीक है, दे दीजिएगा। वर्ष, पहला प्रश्न है, वर्ष 2023 में टाटा IPL का खिताब किस टीम ने जीता? ठीक है, जान चुके हो किसने? चेन्नई सुपर किंग्स, ठीक है, और उपविजेता टीम थी गुजरात टाइटंस। तो इसका आंसर हो गया option D is the right answer, ठीक है। कौन सी विजेता टीम रही है 2023 में? चेन्नई सुपर किंग्स। आगे अगला प्रश्न, 2023 IPL की टाइटल स्पॉन्सर कंपनी थी, बताइएगा, बताया था मैंने, टाटा। आंसर हो गया B option is the right answer. आगे प्रश्न देखिएगा, टाटा IPL 2023 में किस खिलाड़ी ने ऑरेंज कैप जीता? ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऑरेंज कैप के बारे में बताया था, जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है उसको ऑरेंज कैप दिया गया था, और सबसे ज़्यादा रन बनाए थे किसने बनाए थे? शुभमन गिल। तो जो ऑरेंज कैप किसको दिया गया था? शुभमन गिल को, ठीक है।
ऑप्शन डी हो गया आंसर। आगे देखिएगा अगला प्रश्न, टाटा ipl 2023 में किस खिलाड़ी ने पर्पल कैप जीता? मोहम्मद शमी, रोहित शर्मा, शिखर धवन, रशीद खान। बताइएगा कौन थे? इसका आंसर हो गया option A is the right answer. Mohammed Shami को पर्पल कैप दिया गया। और दोस्तों पर्पल, पर्पल कैप कब दिया जाता है? जो ज़्यादा विकेट लेता है, सर्वाधिक विकेट लेता है। ठीक है, अगला प्रश्न है ipl 2023, इसको 23 कर लो, 2023 टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है। विजेता टीम को कितनी राशि दी गई थी? जो दो, 2023 में ipl जीता है वो टीम कौन सा है बताइएगा? चेन्नई सुपर किंग्स। और उसको कितनी राशि दी गई थी? 20 करोड़ रुपए। हम आगे चर्चा कर चुके हैं। और उपविजेता टीम को 12.5 करोड़, यानी कि साढ़े बारह करोड़। आगे देखिएगा, ipl 2023 में उपविजेता टीम को कितनी राशि मिली? 20 करोड़, 12 करोड़, 12.5 करोड़, 15 करोड़। तो ये मिली थी उपविजेता को 12 और विजेता टीम को 20 करोड़। इसका आंसर सी। ठीक है, आगे देखिएगा, टाटा ipl 2023 में फेयर प्ले का खिताब किस टीम ने जीता? Rajasthan Royals, Delhi Capitals, Punjab Kings, Chennai Super Kings. इसको आंसर हो गया इसका बी, दिल्ली कैपिटल्स को दिया गया फेयर प्ले अवार्ड। अगला प्रश्न है, किस टीम ने सबसे ज़्यादा बार ipl की ट्रॉफी जीती? चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस। इसका आंसर हो गया उपयुक्त दोनों, पाँच पाँच बार टीम ये जीत चुकी है। ठीक है, हमने चर्चा किया, पाँच पाँच बार जीत चुकी है। अगला प्रश्न है, टाटा ipl 2023 में सर्वाधिक छक्के किस खिलाड़ी ने लगाए? Jos Buttler, Faf du Plessis, Shubman Gill, Shivam Dube. तो आंसर है दोस्तों जो सर्वाधिक छक्के लगाए, आंसर हो गया इसका बताइएगा नौ का क्या हो गया? D, Faf du Plessis. अगला प्रश्न है, 31 मार्च 2023 को टाटा ipl का पहला मैच किन दो टीमों के बीच खेला गया? चेन्नई सुपर किंग्स और Gujarat Titans, Mumbai Indians, Chennai Super Kings, Punjab Kings और चेन्नई सुपर किंग्स, दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स। तो इसका आंसर हो गया जो पहला मैच गुजरात और चेन्नई सुपर किंग्स के, अंतिम मैच भी इन्हीं के बीच में खेला गया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, ipl में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन से हैं? Kane Williamson, Richard Illingworth, Yashasvi Jaiswal, Suryakumar Yadav. 11 का आंसर बताइएगा, ये हो गया Yashasvi Jaiswal, option C right answer. अगला प्रश्न देखिएगा, टाटा ipl 2023 में किस खिलाड़ी को मोस्ट वैल्यूएबल खिताब दिया गया? बताइएगा कौन से खिलाड़ी हैं ये?
बताइएगा आंसर बारह का क्या हो गया? Rashid Khan, Shubman Gill, Hardik Pandya, Jos Buttler. Answer हो गया इसका बी आंसर, शुभमन गिल। ठीक है, ये है शुभमन गिल, देख लीजिएगा ध्यान से। अगला प्रश्न है, टाटा ipl 2023 का आयोजन कब से कब तक हुआ? आंसर बताइएगा इसका। इसका आंसर है सी, 31 मार्च से 29 मई तक ipl का आयोजन हुआ। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न नंबर 14, 2023 में ipl नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी हैं Sam Curran. Answer is the right answer. देख लीजिएगा, ये है इसमें इस सैम करन सबसे महंगे खिलाड़ी हैं ipl के। ठीक है, Sam Curran is the right answer. अगला प्रश्न है, टाटा ipl 2023 में इमर्जिंग प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट का खिताब किसे दिया गया? Faf du Plessis, Shubman Gill, Akash Dhawan, Yashasvi Jaiswal. 15 का आंसर हो गया यशस्वी जायसवाल। ठीक है, ये है यशस्वी जायसवाल, देख लीजिएगा मुस्कुराता हुआ चेहरा, बुलंदियों को चूमते हुए। अगला प्रश्न, ipl में पेटीएम फेयर प्लेयर अवार्ड किस टीम को दिया गया? Gujarat Titans, Delhi Capitals, Rajasthan Royals, Chennai Super King. 16 का आंसर हो गया, बताइएगा क्या? Delhi Capitals, B R right answer. अगला प्रश्न है, ipl 2023 में एक मैच में सर्वाधिक रन किस खिलाड़ी ने बनाए हैं? Shubman Gill, Jos Buttler, K L Rahul, Virat Kohli. 17 का आंसर बताइएगा क्या हो गया? 17 का आंसर ए, शुभमन गिल। ये है शुभमन गिल। ठीक है, इन्होंने सर्वाधिक रन बनाए हैं, एक मैच में सर्वाधिक रन बनाए हैं शुभमन गिल। अगला प्रश्न देखिएगा, ipl 2023 में सबसे महंगे बिकने वाले भारतीय खिलाड़ी। अब ये भारतीय खिलाड़ी सबसे महंगे बिकने वाले हैं ईशान किशन, मयंक अग्रवाल, ऋतुराज गायकवाड़, हार्दिक पांड्या। 18 का आंसर जल्दी से बताइए, कमेंट करिएगा। ये है मयंक अग्रवाल, ये है मयंक अग्रवाल। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा 19, ipl के इतिहास में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले खिलाड़ी बने हैं David Warner, Shikhar Dhawan, Virat Kohli, Chris Gayle. इसका आंसर देखिएगा, आपको शकल से ही पता चल रही है, ये है विराट कोहली। विराट, इनका नाम भी विराट और काम भी विराट। अगला प्रश्न है, ipl 2022 का 15वां संस्करण किसने जीता? अब बताइएगा 2022 में कौन सा संस्करण हुआ था? 15वां। और 2023 में कौन सा संस्करण हुआ है? 16वां संस्करण। ठीक है, ध्यान रखना, पूछ लेता है संस्करण। तो आंसर बताइएगा Rajasthan Royals, Delhi Capitals, Gujarat Titans, Royal Challengers Bengaluru.
तो आंसर 20 का बताइएगा क्या होगा, ये होगा गुजरात टाइटंस। जो जो 2022 का संस्करण था संस्करण था वो गुजरात टाइटंस ने, और 2023 का संस्करण जो 16 में था वो जीता है चेन्नई सुपर किंग्स। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, बीसीसीआई की स्थापना हुई कब हुई? 1928, 1927, 1947, 1928। तो जो हुई थी अठारह सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस को बीसीसीआई की स्थापना हुई। मुख्यालय है इसका मुंबई में, इतिहास पढ़ा था ना, मुंबई। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, IPL के वर्तमान चेयरमैन हैं ब्रजेश पटेल, अरुण धूमल, गौरव सौरभ गांगुली, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है बी, अरुण धूमल। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, IPL की फुल फॉर्म क्या है? जो IPL की फुल फॉर्म क्या है? C is the right answer, Indian Premier League. ठीक है, आंसर सी राइट। अगला प्रश्न है, IPL 2023 के मौजूदा सीजन के लिए किस खिलाड़ी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? ये थोड़ा सा ब्रांड मिनिस्टर हो गया है, इसको ब्रांड एम्बेसडर कर लेना, क्या ब्रांड एम्बेसडर। ठीक है, हार्दिक पांड्या, ईशान किशन, रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, किसको बनाया गया था ब्रांड एम्बेसडर? बताइएगा आंसर 24 का। ये है रोहित शर्मा। ठीक है, ये है रोहित शर्मा। अगला प्रश्न, IPL 2023 का आयोजन कौन सी संस्था कराई? ने IPL 2023 में आपको एक प्रश्न पूछता हूँ, ठीक है, जो IPL 2023 था वो किन दो टीमों के बीच हुआ, अंतिम और पहला? तो ये हुआ था गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स, दोनों, पहला मैच भी और अंतिम मैच भी। ठीक है, अब बताइएगा IPL का आयोजन कौन सी संस्था कराती है? बीसीसीआई, फीफा, आईसीसी, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो दोस्तों बीसीसीआई कराती है IPL का आयोजन। ठीक है, अब देखिएगा दोस्तों, ये तुम्हें उत्तर कुंजी दी गई है, आंसर दी, आंसर दिया गया है। ठीक है, तो दोस्तों आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार आपको सारे महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे और बहुत अच्छी अच्छी क्लास आएंगी जो एग्जाम की दृष्टि से एकदम महत्वपूर्ण होंगी। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, हम आपको पीडीएफ भी दे रहे हैं, पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे और आंसर के साथ, विद आंसर। विद आंसर क्यों? कि आपको प्रैक्टिस करने को मिल जाए और आप सारे प्रश्न नोट कर सकें। ठीक है, धन्यवाद।